ये homemade ऑर्गेनिक फ्री का चीज़ से मेरा सदाबहार यानी Vinca plant पूरे साल ही हरा भरा प्लस फूलों से भरा रहता है। साथ में ये बहुत ही हेल्दी भी बना रहता है। तो हर दिन आपका घर से ही ये fertilizer मिल ही सकता है। इस वीडियो में इसका डिटेल आपके साथ बात करूंगी। साथ में Vinca सदाबहार plant के बारे में कुछ छोटी-छोटी बात आपके साथ शेयर करूंगी। Vinca plant आपके garden में है और आप इस वीडियो पूरा वॉच करेंगे तो Vinca सदाबहार plant के बारे में काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। जैसे देखिए, ये मेरा देसी वैरायटी का Vinca plant है, पर इसका कलर देख के आपको लग रहा है ये हाइब्रिड वैरायटी का है, पर ये हाइब्रिड वैरायटी का नहीं है। जो देसी वैरायटी में सफ़ेद कलर और पिंक शेड आते हैं, इस दोनों plant को तो एक साथ रखने से इस तरह नए नए कलर आपको देसी plant से भी मिल सकते हैं। और भी दो तीन कलर आपको दिखाऊंगी जो बिल्कुल देसी वैरायटी का ही है। सदाबहार यानी Vinca plant इस तरह अचानक मर जाते हैं, सूख जाते हैं, पर इस plant का नीचे देखिए छोटे-छोटे plant भी तैयार हो गए हैं। तो जो plant बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है, हमेशा हमको यही करना चाहिए कि सीड से फटाफट उस plant को ग्रो करना चाहिए, नहीं तो कटिंग से भी आपको लगा लेना चाहिए। तो आपका garden से जो plant इस तरह बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है, आपका garden से ये कम्प्लीटली जाता नहीं। इस plant को ही देखिए ना, कितना हेल्दी आपको ऊपर से दिख रहे हैं, पर देखिए ये plant maximum to maximum दो से तीन दिन ही मेरा garden में है, उसके बाद ये भी ख़त्म हो जाएगा। नीचे का ये पोर्शन देखिए थोड़ा सा ब्लैक होना शुरू हो गए हैं, यानी Vinca सदाबहार plant इसी के कारण में ही ख़राब हो जाता है। मिट्टी के अंदर से इसमें फंगस लग जाता है और इस तरह मिट्टी के नीचे से ही ये आपको जो ब्लैक पोर्शन दिख रहे हैं, इसका ब्रांच, इसका तना इस तरह ही काला पड़ जाता है और अंदर के तरह बिल्कुल खोखला हो जाता है। ये फंगस होता है एक टाइप का। और देखिए जब भी आपका plant इस तरह ख़राब होना शुरू हो जाए, आपको दिखा दिया किस तरह आपको देख के पता करना है, तो देखिए आपको कटिंग से इस plant को लगा लेना है। जैसे देखिए मैंने छोटे-छोटे कटिंग लगा के रखी हूँ। मेरा garden में देसी वैरायटी का ही काफ़ी थोड़ा कलर डिफरेंट आपको देखने को मिलता है। जैसे ये कलर देखिए डार्क पिंक शेड का है, पर ये देसी वैरायटी का ही है। होता क्या है, जैसे दो कलर जो देसी वैरायटी का आते हैं, पिंक और वाइट, मैंने देखिए साइड बाय साइड रखी हूँ। तो इसका साइड बाय साइड रखते हुए दो फूलों का क्रॉस हो जाता है और डिफरेंट डिफरेंट कलर मेरा garden में आ जाता है। और यहाँ पे देखिए और एक चीज़ आपको दिखा रही हूँ, ये देसी वैरायटी का है, वाइट कलर का plant. इसमें देखिए इसका आसपास जितना गमला रहता है इसमें सीड अपने आप ही गिर जाता है और इस तरीके से देखिए छोटे छोटे plant बन के तैयार हो गए हैं। तो आपको करना ही कुछ नहीं है, बहुत सारा plant, इतना ही plant आपका garden में आ जाएगा कि आप इसको भी फेंकने से मजबूर हो जाएंगे। पर सदाबहार plant का एक बहुत ही बेनिफिट, बहुत ही अच्छा बेनिफिट आपको बता रही हूँ। इसको जानने के बाद आप garden में ज़्यादा से ज़्यादा सदाबहार का plant ऐड करते रहेंगे, क्योंकि ये जो सदाबहार plant वास्तु के हिसाब से बहुत ही लाभकारी, एक पॉजिटिव वाइब क्रिएट करने वाला plant.
है।
डायबिटिक शुगर बीमार के लिए इसका पत्तियां जैसे हेल्पफुल रहता है, साथ ही साथ में ये वास्तु के लिए बहुत ही लाभकारी plant है। और वास्तु के हिसाब से किस तरह आप ज़्यादा से ज़्यादा लाभ आपको मिलेगा, आप डिटेल से थोड़ा गूगल में चेक कर लीजिए। यहाँ पे देखिए और एक कलर वैरायटी आपको दिखा रही हूँ। ये लाइट पर्पल कलर है और अंदर इसका डार्क पर्पल है। और देखिए इस तरह जब plant छोटा रहता है उसको पिंचिंग कर करके इस तरह घना भी आपको बना लेना है। सदाबहार Vinca plant को आप बोनसाई लुक भी दे सकते हो, वो भी बहुत ही अच्छा लगता है। एक Vinca plant को फंगस से बचाने के लिए मैं कब पानी देती हूँ। देखिए जब plant हल्का सा ड्राई आपको दिखे, plant का पत्तियाँ हल्का सा सूखा आपको दिखे, इस टाइम ही मैं पानी दे देती हूँ। और पानी बोलिए कि liquid fertilizer बोलिए, मैं इसी टाइम पे ही देती हूँ। जैसे मैं दे रही हूँ बहुत बढ़िया एक liquid fertilizer. और आपको दिखाऊंगी जैसे मैं ये fertilizer दूंगी साथ साथ में plant एक से दो घंटे के अंदर ही plant एकदम फ्रेश आपको देखने को मिलेगा। तो ये कौन सा fertilizer है पहले आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। ये है राइस वॉश वाटर, यानी जब आप राइस बनाते हो उसके पहले जब आप अच्छा से धोते हैं, धुले हुए पानी को ना फेंक के आप सदाबहार plant में डालते रहिए। ऐसे ही फंगस के कारण में Vinca plant खराब हो जाता है, तो मैं सोच समझ के Vinca plant में fertilizer देती हूँ। तो इस fertilizer मैं साल भर देती हूँ। आप बहुत ही अच्छा से इस fertilizer से Vinca plant को घना भी बना सकते हो, हेल्दी भी बना सकते हो और काफ़ी सारा फूल आपको भी मिल सकता है। देखिए दो घंटा बाद आपको दिखा रही हूँ plant कितना फ्रेश हो गए हैं। जो झुका हुआ था देखिए, जो ड्राइनेस था बिल्कुल ठीक हो गए हैं। और जब आप राइस वाटर plant में इस्तेमाल करेंगे आपको और कोई एक्स्ट्रा पानी मिलाने का भी ज़रूरत नहीं है। और आप हाइब्रिड Vinca लगाना चाहते हैं फ्रेंड्स, आपको सीडलिंग्स भी मिल जाता है ऑनलाइन और नर्सरी से बनाए बनाए plant भी आप खरीद के लगा सकते हो। पर जो आपको दिखाई अचानक फंगस का अटैक हो जाता है, ये हाइब्रिड Vinca में हो जाता है, पर इस तरीके से देसी Vinca में आपको कोई फंगस लगने का डर नहीं रहता है।
सदाबहार Vinca plant आप garden में ज़्यादा से ज़्यादा ऐड करते रहिए। सनलाइट पे भी अच्छा से ग्रो होता है और सेमी शेड में भी ये अच्छा से ग्रो होते रहते हैं। सिर्फ इसको बुशी बनाने के लिए आपको कंटिन्यू इसको ट्रिम करते रहना है। तो मेरे तरह देखिए इस तरह बुशी लुक आपको मिल जाएगा। और पानी आपको तब देना है जब इसका मिट्टी हल्का सा ड्राई हो जाए। साल भर इसमें फूल खिलते हैं, fertilizer देंगे ना देंगे तभी भी आपका garden में सदाबहार plant इधर उधर बिखर के ग्रो हो जाता है। तो जब फूल खिलता है सही में बहुत ही अच्छा लगता है। हैंगिंग बास्केट में भी आप सदाबहार plant को ट्रिम करके लगा सकते हो तो भी बहुत ही अच्छा लगता है। और अब बरसात का मौसम में सदाबहार plant आपको आसपास बहुत ही आसान से मिल जाएगा। जैसे एक वीडियो आपके साथ शेयर किया था, रोड साइड से मैंने एक सदाबहार plant मेरा garden में लेके आई थी। कलर थोड़ा सा हटके था और अभी वो plant बहुत ही बढ़िया ग्रोथ भी कर रहे हैं। तो इस तरीके से आसपास ही आपको मिल जाएगा। एक बार ही आप garden में लेके आइए और आपको दिखा रही हूँ, जैसे पहले भी दिखाई, इस तरह एक plant से हज़ारों plant बन जाता है। और सदाबहार plant घर पे रखना भी बहुत ही शुभ है, जैसे ये भी आपको इन्फॉर्मेशन दिया है। तो आज के छोटे से वीडियो आपको अच्छा लगे फ्रेंड्स, आपको हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। मेरे साथ जुड़ने के लिए चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं हमारा नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए thank you friends, thanks for watching.